नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये आर्टिकल लिखा गया है मंजीव एस पुरी के द्वारा। देखो, सदियों तक इंडिया और नेपाल के ties में benaras का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। कैसे? बीपी कोइराला, ये नेपाल में डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स के जन्मदाता हैं, ये benaras के रेजिडेंट थे। उसी प्रकार से पुष्पालाल श्रेष्ठा, ये कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल के फाउंडर्स में से एक हैं, ये भी benaras के रेजिडेंट थे। बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स या फिर एकेडमिशियंस नेपाल के, उन्होंने benaras के benaras Hindu यूनिवर्सिटी में शिक्षा प्राप्त की है। 1980s तक काठमांडू पहुंचने के लिए benaras से फ्लाइट लेना सबसे आसान रास्ता था, क्योंकि benaras और काठमांडू के बीच बहुत फ्लाइट्स चलती थी। लेकिन अब देखो समय चेंज हो चुका है। अब सबसे प्रॉफिटेबल जो रूट है इंडिया और नेपाल के बीच वो है काठमांडू से लेके बेंगलोर तक। क्यों? क्योंकि बेंगलोर में बहुत सारे नेपाली प्रोग्रामर्स काम करते हैं और दुनिया भर की टेक कंपनीज के लिए सॉफ्टवेयर बनाते हैं, कोडिंग करते हैं। अक्सर देखो जब भी इंडिया और नेपाल के ties की बात आती है, हम इस प्रकार की बातें बोलते हैं कि नेपाल और इंडिया के बीच रोटी और बेटी का नाता है। देखो, रिश्ते परंपरागत रूप से हमारे स्ट्रोंग रहे हैं, हमने हिस्ट्री शेयर की है, अभी ज्योग्राफी शेयर करते हैं, कल्चर में भी काफ़ी ज़्यादा सिमिलरिटीज़ हैं। बट देखो पिछले कुछ सालों से हालात काफ़ी ज़्यादा चेंज हुए हैं। ना सिर्फ इंडिया में बदलाव आए हैं बल्कि नेपाल में भी बदलाव आए हैं। 250 साल तक यानी 250 सालों तक नेपाल में मोनार्की रही, लेकिन अब नेपाल में मोनार्की नहीं है, अब नेपाल में डेमोक्रेसी है। हाल ही में कुछ साल पहले नेपाल ने अपना संविधान बनाया। ग्लोबलाइजेशन आने के बाद नेपाल की सोसाइटी में भी बहुत सारे बदलाव आए हैं। पहले नेपाल के यूथ ज़्यादातर इंडिया में आते थे एजुकेशन प्राप्त करने के लिए, बट देखो अब ऐसा नहीं है। ग्लोबलाइजेशन के बाद बहुत सारे अलग-अलग देशों में नेपाली जो यूथ हैं वो शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं, including Australia, Malaysia, US, Thailand, Japan, even South Korea. पहले ज़्यादातर इंडिया में आते थे। चाइना पहले ज़्यादा साउथ एशिया में इंटरेस्टेड नहीं था, लेकिन अब वक्त चेंज हो चुका है। अब नेपाल के पास चाइना कार्ड है प्ले करने के लिए। अब चाइना के पा-, अब, अब नेपाल के पास ऑप्शन है। पहले नेपाल के पास देखो ऑप्शन नहीं था क्योंकि चाइना इंटरेस्टेड नहीं था नेपाल में। लेकिन आपको भी पता है पिछले कुछ सालों में चाइना का इन्फ्लुएंस ना सिर्फ नेपाल की पॉलिटिक्स में बल्कि नेपाल की इकोनॉमिक्स में कितना ज़्यादा इंक्रीज हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट है नेशनलिज्म से संबंधित। ये पॉइंट तो हमने काफ़ी बार डिस्कस किया है।
नेपाल में नेशनलिज्म काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है पिछले कुछ समय में, और नेपाल में की पॉलिटिक्स में नेशनलिज्म का मतलब एंटी इंडिया हेट्रेड। जो पार्टी ज़्यादा नफरत दिखाएगी इंडिया के अगेंस्ट, मतलब वो ज़्यादा नेशनलिस्ट है। इस वजह से काफ़ी सारे नेपाल के पॉलिटिकल लीडर्स, ब्यूरोक्रेसी के लोग, एकेडमिया, मीडिया के लोग, वो इंडिया के खिलाफ नफरत फैलाते हैं अपने पर्सनल गेन्स के लिए, अपने आप को ज़्यादा नेशनलिस्ट साबित करने के लिए। लेकिन इससे नेपाल को नुकसान ही होता है, फ़ायदा नहीं होता है। जैसे राइटर एग्जाम्पल देते हैं पंचेश्वर डैम का। पंचेश्वर डैम अगर बन जाता तो इसका पोटेंशियल 5000 मेगावाट है, लेकिन इंडिया के अगेंस्ट नफरत के चलते अभी तक इस प्रोजेक्ट पर प्रोग्रेस नहीं हो सकी है। नेक्स्ट बात राइटर ये बोलते हैं, देखो नेपाल में काफ़ी समय तक कन्फ्लिक्ट रहा, वहाँ पे माओइस्ट मूवमेंट भी चल रही थी और एक तरफ डेमोक्रेटिक मूवमेंट थी और एक तरफ मोनार्की वाले लोग भी थे, तो काफ़ी समय तक कन्फ्लिक्ट रहा। बहुत सारे इंटरनेशनल एनजीओज यहाँ पर आ गए थे कन्फ्लिक्ट को रिजोल्व करने के लिए और पूवर्टी को ख़त्म करने के लिए। इनकी वजह से भी नेपाल का एक्सपोजर वर्ल्ड में काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुआ। बट एक चीज़ जो अनरिपोर्टेड रही वो ये है, काफ़ी सारे क्रिश्चियन मिशनरीज नेपाल में एंटर कर गए हैं माओइस्ट इंसर्जेंसी के बाद। इवन छोटे-छोटे गांव में भी चर्च हैं जिन्हें फेथ हाउस कहा जाता है। वैसे देखो 2011 के नेपाल के सेंसस के अनुसार 80% जो जनता है नेपाल की वो हिंदू है। बट नया संविधान जो नेपाल ने बनाया उसमें नेपाल ने अपने आप को सेकुलर कंट्री कहा है। इससे पहले नेपाल अपने आप को हिंदू कंट्री कहा करता था। नेक्स्ट पॉइंट, नेपाल में कई सारे अभी जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं वो देखो इंडिया या फिर चाइना से लोन लेके नहीं चल रहे हैं। अभी सिर्फ हम बात करते हैं इंडिया या फिर चाइना की। मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स ने भी काफ़ी लोन नेपाल को दिया है डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए, जैसे वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ या फिर एशियन डेवलपमेंट बैंक। नेपाल का लार्जेस्ट डोनर्स में से एक है यूरोपियन यूनियन, मतलब यूरोपियन यूनियन ने काफ़ी सारा लोन दिया है नेपाल को। मतलब ये कहना सिर्फ इंडिया और चाइना दो मेजर प्लेयर्स हैं नेपाल में, ये कहना गलत होगा। एक इटालियन कंपनी वहां पे अभी पाइप वाटर के लिए प्रोजेक्ट डेवलप कर रही है। टेलीकॉम सेक्टर में मलेशिया से काफ़ी सारी इन्वेस्टमेंट्स आई हैं और नेपाल में लार्जेस्ट जो इंटरनेशनल कैरियर है वो है कतर एयरवेज। तो इन सब फैक्टर्स के आधार पर राइटर ये कहते हैं, देखो आज के समय में जो नेपाल के लीडर्स हैं उनमें से ज़्यादातर ने इंडिया में शिक्षा प्राप्त नहीं की है। जो पहले वाले लीडर्स हुआ करते थे उन्होंने इंडिया में शिक्षा प्राप्त की हुई होती थी, तो वो इंडिया के साथ रिश्तों की अहमियत समझते थे। बट आज ऐसा नहीं है। नेचुरल बॉन्ड जो है वो पहले की अपेक्षा कर काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हुआ है।
अभी नेपाल के जो ऑप्शंस हैं काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाई हो चुके हैं। ज़्यादातर नेपाल के लोग वैसे तो देखो हिंदी समझते हैं, लेकिन वो इसलिए हिंदी समझते हैं क्योंकि बॉलीवुड काफ़ी ज़्यादा फेमस है वहाँ पर, बॉलीवुड की मूवीज़ काफ़ी ज़्यादा देखी जाती हैं। अदरवाइज हिंदी के प्रति नेपाली लोगों का बहुत ज़्यादा लगाव है ऐसा नहीं है। हमने एक आर्टिकल में डिस्कस भी किया था कि नेपाल की सरकार अब चाइनीज़ लैंग्वेज मैंडरिन को ज़्यादा तवज्जो दे रही है अपेक्षाकृत हिंदी के। वैसे इंडिया अभी भी देखो लार्जेस्ट एग्रीगेट इन्वेस्टर है नेपाल में, मतलब सबसे ज़्यादा जो इन्वेस्टमेंट है वो इंडिया की ही है। हम एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट वहां पे इस्टेब्लिश कर रहे हैं, अरुण थर्ड। ये 900 मेगावाट का हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है। पाँच साल के अंदर जब ये कंप्लीट होगा तो इस प्रोजेक्ट के द्वारा इतनी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाएगी नेपाल के अंदर जितनी आज नहीं होती है। मतलब जितनी टोटल अभी सभी प्रोजेक्ट से आज नेपाल में होती है उनको मिला दिया जाए तो उससे ज़्यादा अकेला ये प्रोजेक्ट इलेक्ट्रिसिटी डेवलप करेगा। मोरओवर नेपाली जो रुपी है वो इंडियन रुपी के साथ पैक्ड है, इससे नेपाल को काफ़ी फायदा होता है। नेपाल की पर कैपिटा इनकम हज़ार डॉलर से थोड़ा सा ज़्यादा है। नेपाल के बहुत सारे लोग दूसरे देशों में काम करते हैं, इससे नेपाल को बहुत ज़्यादा रेमिटेंस मिलती है। ये रेमिटेंस नेपाल की इकोनॉमी में काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट करती है। बट देखो अभी कोविड नाइन्टीन की महामारी है तो रेमिटेंस मिलना बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। नेपाल का इंडिया के साथ बड़ा एडवांटेज है, बॉर्डर ओपन है, नेपाल के जो लोग हैं इंडिया में आ सकते हैं काम करने के लिए। ज्योग्राफी जो है वो इस प्रकार की है, तो नेपाल को इन सब चीज़ों को समझना चाहिए कि इंडिया के साथ आपकी ज्योग्राफी कैसी है। आप इंडिया को इग्नोर नहीं कर सकते हो, लेकिन देखो इंडिया भी हाथ पे हाथ धरा नहीं बैठ सकता कि हाँ नेपाल हमारी बात समझ जाएगा। कुछ लोग जो भी रिस्पॉन्सिबल हैं ब्यूरोक्रेसी में या फिर दूसरी जगह पर जो रिस्पॉन्सिबल हैं इंडिया और नेपाल के ties खराब करने के लिए, उनकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स होनी चाहिए, जैसे कहा जा रहा है कुछ एक्सपर्ट्स के द्वारा। बार बार नेपाल के द्वारा ये प्रपोज किया जा रहा था कि जो डिस्प्यूटेड एरियाज हैं उन पर बात होनी चाहिए, लेकिन इंडिया ने नेपाल की बात को इग्नोर कर दिया। हमें नेपाल के सेंटिमेंट्स को समझना चाहिए था कि वहां पे किस प्रकार के सेंटिमेंट्स इमर्ज होके आ रही हैं। लास्ट में राइटर ये भी सजेशन देते हैं, आप देखो इंडिया नेपाल बॉर्डर पर कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करो, कनेक्टिविटी और ज़्यादा बेहतर करो, इंडिया की साइड मॉल्स इस्टेब्लिश करो, ऐसी ऐसी चीज़ें इस्टेब्लिश करो ताकि नेपाल के लोगों के पास इंसेंटिव हो इंडिया की साइड आने के लिए। इससे पीपल टू पीपल जो कोऑपरेशन है वो और ज़्यादा बढ़ेगा और वास्तव में जो रोटी और बेटी का नाते की हम बात करते हैं वो ties और ज़्यादा इंप्रूव होंगे। लेकिन इसके लिए हमें इनिशिएटिव लेना होगा। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.